हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ गेहूँ के आटे का केक। गेहूँ के आटे का केक बनाने के लिए एक बाउल गेहूँ का आटा, आधा कप दही, एक कप पिसी हुई चीनी, आधा कप सूजी, एक कप ताज़ी दूध की मलाई या क्रीम ले लें, आधा चम्मच मीठा सोडा, थोड़े से काजू कटे हुए और आधा चम्मच बेकिंग पाउडर लेंगे। अब एक बड़ा सा बाउल ले लेते हैं, उसमें दही डाल लें, दही को मिक्स कर लें। फिर इसमें मलाई डालेंगे, मलाई को भी अच्छी तरह मिक्स करें। फिर चीनी डाल लें, चीनी को भी अच्छी तरह मिक्स कर लें। इसके बाद सूजी डालेंगे, सूजी को डालकर अच्छी तरह मिक्स कर लें। इसमें चीज़ें एक एक करके ही डालें। अब गेहूँ का आटा डालकर भी अच्छी तरह मिक्स कर लें। फिर हमारा बैटर अभी गाढ़ा है, इसके लिए आधा कप दूध लेंगे। पहले मैं तीन चम्मच दूध डाल रही हूँ, आप भी थोड़ा थोड़ा ही दूध डालें। अगर एक ही बार सारा दूध डाल देंगे तो हो सकता है हमारा बैटर पतला हो जाए, इसलिए थोड़े थोड़े ही डालें। फिर बची हुई दूध भी डाल दी मैं। उसके बाद मिक्स करके देखिए ऐसा हमारा बैटर होना चाहिए। फिर सोया सॉस डाल दें, आधी चम्मच से भी थोड़ा कम। सोया सॉस डालने से केक का टेस्ट अच्छा बनता है। अब हम इधर गैस ऑन कर दिए, एक कढ़ाई ले ली। आज मैं कढ़ाई में केक बनाकर दिखाऊंगी। एक ऐसा स्टैंड ले लें, उसके बाद कढ़ाई को ढककर पाँच मिनट के लिए तेज़ फ्लेम पर छोड़ दें ताकि कढ़ाई हमारा प्री हीट हो जाए। एक ऐसा केक केक बनाने का टिन ले लें या कोई भी बर्तन जिसमें आपको केक बनाना है। एक बटर पेपर ले लें जिसे अच्छी तरह से घी या तेल से ग्रीस कर लें, बटर पेपर और बर्तन दोनों को। फिर इस तरह से बटर पेपर को उस पर फैला दें और आधा चम्मच मीठा सोडा और आधा चम्मच बेकिंग पाउडर को डालकर अच्छी तरह मिक्स कर लें। इन दोनों को केक बनाने से जस्ट पहले ही डालें। इन इन दोनों को मिक्स करके फिर केक बनाने वाले बर्तन में डालकर टैप टैप कर लें। फिर इस तरह से काजू फैला दें, काजू और कटे हुए बादाम फैला दें। इससे थोड़ा देखने में अच्छा लगता है हमारा केक। अब हमारा इधर कढ़ाई प्रीहीट हो गया है। अब इसमें केक का बैटर डालकर इसे ढक दें। ढककर 10 मिनट के बाद इसे चेक करेंगे।
केक हम लो टू मीडियम फ्लेम पर ही बनाएँगे, इसलिए दस मिनट के बाद देखिए चेक करके फिर अब आधा घंटा हो गया है। आधा घंटा के बाद मैं एक चाकू डालकर उसमें आपको दिखाती हूँ कि देखिए हमारा केक बिल्कुल अच्छी तरह से बन गया है, क्योंकि अगर नहीं बनता तो चाकू में केक का आ जाता, उसमें चाकू में लग जाता है। इसलिए अगर चाकू हमारा साफ़ निकल रहा है, इसका मतलब कि केक हमारा बन गया है। अब गैस बंद कर दिए और केक को बाहर निकाल करके डेढ़ घंटे के लिए छोड़ देंगे। जब केक बिल्कुल अच्छी तरह से ठंडा हो जाए, उसके बाद ही केक को किसी बर्तन में पलटें। मैं एक प्लेट ले रही हूँ, उसमें इस तरह से उल्टा करके रखें और पलट लें। अब धीरे धीरे बटर पेपर को हल्के हाथों से निकालें। देखिए हमारा केक बनकर तैयार हो गया। कितना अच्छा केक बना है, कलर बहुत ही अच्छा आया है। अब इसे सीधा कर लें और मैं आपको काट कर दिखाती हूँ कितना हमारा केक सॉफ्ट और स्पंजी है। बहुत ही सॉफ्ट केक बना है, बहुत ही टेस्टी। देखिए कितना सॉफ्ट है, कितना स्पंजी केक बनकर तैयार हुआ है। आप भी अपने घर में बनाएँ और अपने फैमिली के साथ एंजॉय करें। अगर वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें, कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें।